नमस्कार दूस्तो आज की वीडियो शाओमी यूजर्स के लिए स्पेशल है क्योंकि यहां पर मैं लिक्षा है हूं आप सभी लोगों के लिए M.I.I.I.11 के थीम्स आपको थीम स्टोर पे नहीं मिलेगी तो बनेर यह इस वीडियो के साथ देखने के लिए किस तरीके साथ इन तर फटीकी तीम्स को अपने थीम स्टोर से एपलाई करा सकते सबी लिकऊ डिस्क्षिप्शन में देखने को मिलेगी तो दोस्तो इस लिष्ट में जो फर्स्ट थीम है उसका नाम है जोकर वी एलेवन सो दोस्तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिलेगी होम स्क्रिन आपको कुछ इस टाइप का देखने को मिल जाएगा बाकि बात के नोटिफिकेशन पैनल के यह टूटली क इसके बात करें हम यहां पर इसके फोन डिलर की तो डिलर में भी आपको डिलर का आइकन जहां पर डार्क मोर्ट में देखने को मिलेगा सेटिक में जो है सारे केटेगरि वाइस इसे ग्रिट कर दिया गया तो यह वीक अलगसा लूग देरी बाग्या आपका वर्यम पैनल भ वाला फिनिश देखने को मिलता है उसके बाद ऐसा लगता है कि यार बैग्राउंड में कोई थीम अपने लगा रही है फिर कोई वाल पेपर आपने सेट कर रहा है कुछ इस टाइप का जो है आपको यहां पर सेक्शन मिलता है बागी डैलर पैट भी आपको टूटली कस्टमा हो रखी है बाग यहां पर हर सेक्शन में इन्होंने बैग्राउंड में एक वाल पिपर सेट कर दिया है बागी नविगेशन जेस्टर में आपको एक फिंगर देखने को मिल जाता है जो कि इसे बिल्कुली अलग सा लुक देखने में दे देता है बाद करें नेक्स थेम के दो उसका नाम है Android Q-Stock 11 दोस्तो अगर आपको भी Stock Android बहुत ज़्यादा पसंद है तो आप इस तरीके से अपने फोन में लगा सकते है नोटिफिकेशन पेनल भी टूटली कस्टमाइज हो चुका है सेम टूसेम स्टॉक एंडूइड जैसा तो गईस अगर आपको इस्टॉ देखने को मिल जाता है तो इसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जागी बगी बात करते हैं नेक्स थीम की तो उसका नाम है iOS बॉस्ट वी 11 तो दोस्तों यह आपके फोन को जैसा आपको बता देगा आपके जो नोटिफिकेशन पैनल है वो भी टूट बात करें अगर messaging app की तो वो भी आपको same to same iOS जैसा ही देखने को मिलता है settings की बात करें तो guys about phone के सामने Apple का icon और सारे icons जो है आपको same to same Apple जैसे ही देखने को मिलते हैं तो और WhatsApp की बात करें तो guys यहाँ पर iOS WhatsApp लिखा हुआ देखने को मिलेगा और guys WhatsApp का color भी थोड़ा change हो रखा ह और guys lock screen पर अगर आप swipe down करते तो guys आपको यहाँ पेजे control panel मिल जाता है same to same iOS की तरह तो इस तरीके से जो आप totally phone को customize कर सकते चेंज कर सकते इस theme को apply करने के बाद आपका phone totally iOS जैसे लगी है बाकि theme को कैसे apply करना है वो आपको मैं end में बता दूँगा बात करें next theme की तो उसका न सब दे देता है notification panel की बात करें तो यहाँ पर आपको dark mode enabled मिलता है यहाँ पर अगर आपको dark mode भी पसंद है तो भी आप इस theme को apply कर सकते हैं कि यहाँ पर जितनी भी चीज आपको देखने को मिलेगी सभी dark mode में मिलेगी volume panel की बात करें तो यह भी थोड़ा सा customize देखने को dark mode में मिलेगा messaging app dark mode में मिलेगा और फिर अगर हम बात करें settings के तो वह भी आपको dark mode में देखने को मिल जाएगा तो यार यह चीज जो है दिखने में बहुत ही कमाल की यह theme और आप इसे apply करके अपने phone को totally जो है OnePlus जैसा फिल दे सकते हैं इसके लिए आपको theme editor of MIUI का जरत पड करना है देन आपको start पर click करना है add से back करना है next पर click करना है finish पर click करना है देन आपके सामने option आएगा install का तो install पर आपको click कर देना है और यह process करने के बाद basically guys आपको जाना है अपने theme store में और वहाँ पे जितने भी themes को आपने install किया हो वह सारी themes आपको देखने को मिल दोस्तों कुछ इस टाइप के थे हमारे वीडियो जब हमने बताया आपको पांच themes के भारे में अगर आपको Xiaomi के themes पसंद है तो आप इस वीडियो को like कर दिजिए और इन सभी themes को apply करके अपने phone को एक थोड़ा अलग सा look दे दिजिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में आप की दूख एक की ळीजिए krijgen उलगे व边 कि ररत शाना आप की जाएप की बस्त आने खर आपको सहर में घूलेस का दोखे उलगे प् Begin arguments losses को इंडने आते हम र admissions соверш när इन विएर आपको दोछें हैं आपको ब szold में आपको से जापको स кई उलने जापको सरे